नमस्कार, मायूप चार में आपका स्वागत है मैं डॉक्टर शैलेंदर कुमार गोयल यूरोलोजिस्ट, सेक्सोलोजिस्ट, किड्नी ट्रांस्पारंट सरजन और रोबोटिक सरजन हूँ आज मैं आपको मास्टरवेशन के बारे में बताना चाहूँगा मास्टरवेशन एक बहुत कॉमन समस्या है और इसके साथ बहुत सारी भरांतियां जुड़ी होती है और बहुत सारे युवा लोग इससे प्रभावित रहते हैं मास्टरवेशन यदि मैं परिभाशित करूँ तो इसमें अपने ही स्वेक्सवल अंगों को अपने ही द्वारा अपने हाथ से या और किसी साधन से उत्तेजित करना और और औरगैजम को प्राप्त करना मेल लोगों के लिए कॉमन होता है कि उनका जो सेक्सवल औरगन पैनिस है उसको वो अपने हाथ द्वारा स्ट्रोक्स लगाते हैं फॉर्वर्ड और बेक्वर्ड मॉवमेंट्स में या बिस्तर पर लेट कर तकीयों के साथ या बैट के साथ उसको आप रब करते हैं तब आपको सेक्सवल ग्रेटिफिकेशन मिलता है और आप अपनी चरम सीमा या और गाजम पर पाउसते हैं और एजेकुलेट भी करते हैं सीमन बाहर निकलता है फीमेल्स में भी यही प्रिक्रिया होती है उसमें वो अपना उंगलियों दोरा या हाथ दोरा अपने कलाइटोरिस को और अपने जननांगों को उत्तेजित करते हैं और क्लाइटोर इसको ऊपर नीचे उतेजित करने से उन्हें सेक्सुल चरम सीमा का आनद मिलता है या आपने वो इस तन्म या ब्रेस्ट से खेलते हैं अभी आगे मैं इस समस्या से संबंदित आपको और सुझाओ अभी बताऊंगा लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो माई उप्चार का यूट्यूब चैनल आप सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ वाटसिप पे इसको शेयर करें और मैं चाहूँगा कि ये वीडियो आप एंड तक देखें जिससे पूरी जानकारी आपको मिले मास्टरवेशन एक नॉर्मल स्वाभाविक प्रक्रिया है जिन लोगों की शादी नहीं हुई और जिन लोगों के कोई सेक्स्वल पार्टनर नहीं है तो वो मास्टरवेट करते हैं मास्टरवेशन के बारे में कहा जाता है कि आल्मोस 99% लोग मास्टरवेशन करते हैं लेकिन 100% लोग डिनाई करते हैं कोई कहता नहीं है कि मैं करता हूँ और मास्टरवेशन से कोई प्रॉबलम नहीं होती और सीमन जो बनता है कि एक लिए कहने कि 40 मील से जाके फून की गुन बनती है, 40 बून खून से हैं कि 40 गुन से हैं 16 गुन जाकर फून जाषून, गुरे 10 से 1 बून सीमन बनता है और हम अपना बून स्य स्य से श्यूल केant है, और इस ताकत को जाने से हमें लगता है कि हमें कमजोरी आ रही है दूसरा एक और है कि हम मास्टरबेट करते हैं तो हमारे हाथ की लकीरें पैनिस पे जाती हैं और उसकी वज़े से पैनिस के ऊपर वेंस प्रॉमिनेंट हो जाती हैं और उसकी नसे खराब हो जाती है यह बड़ ज्बान करते हैं तो उस से हमारी वारिटिट templi है मास्टवरेशिन करने में हमारे नसे खराब हो रहीे है और शादी से पदर हैं यदि हम ये कर रहे हैं तो हम प। कर रहे हैं यह सब misconception है, दूसरी बात यह पेशेंट हमारे पास आते हैं वो कहते हैं, नहीं सर आल हमें तो problem हो रही है हमें तो कमजोरी हो रही है, आप कहा है में le回去 का conception है यह जो कमजोरी हो रही है यह इस वजए से हो रही है तो body का reaction, सांस फूलना, घबराना, heart का, दिल का धड़कना, palpitation होना तो body कैसे react करती है, यह हम सोचते हैं कि हम जैसे सोचते हैं उस act को हुए तो यदि हम masturbation को सोचते हैं कि हमने गलत काम किया तो हमारी body उसी धंग से react करती है, हमारे कमजोरी आएगी, हमें सूखेंगे, हम डिप्रेस होंगे, हमारे जबान सूखेंगी, दिल धड़केगा, पेट में दर्द होगा, acidity होगी, constipation होगा, यह सब चीज़ें हमें होगे क्योंकि body हमारी react करती है, हमारे mental stimulation को, हमारे दिमाग को body हमारी react करती है लेकिन masturbation से मैं यह कहूँगा कोई problem नहीं होती, अब बात आती है कि कितना frequent करना चाहिए, ऐसी कोई logical sequence नहीं है कि हम कहें कि daily करना चाहिए, या साल में एक बार करना चाहिए, या महीने में एक बार करना चाहिए लेकिन मैं medical point of view से कहूँ कि वीर्ये जब आप जवान हो रहे हैं, आपके hormone active हैं, तो आपका वीर्ये बनना शुरू हो गया है तो वीर्ये बाहर आना चाहिए, यदि वीर्ये अंदर रुकेगा, तो वो infection करेगा, तो वीर्ये बाहर आने के जो शादी शुदा लोग नहीं है, जो शादी शुदा हैं, वो sex कर रहे हैं, उनका वीर्ये वैसे निकल जाता है, और जो शादी शुदा नहीं है, तो उनके लि में खट्टा होगा और वहां पर infection करेगा और common कारण जो यंग लोग हमारे पास infection के साथ आते हैं वो इस वज़े से आते हैं क्योंकि वो सीमन को बाहर नहीं निकाल रहे हैं जिसको abstinence कहते हैं कि वीडिया को रोक के रखते हैं Masturbation करना मैं तो कहूँगा कि करना चाहिए उसको करने से कोई problem नहीं होती लेकिन हाँ उसको करने के साथ उसको अपना पाप, sin, depression या और चीज उसके साथ attached नहीं करें Masturbation is a healthy thing और इससे problem केवल उनीक होती है जिनको इसके बारे में proper ग्यान नहीं होता या दूसरी चीज होती है कि मीडिया, आज की तारिक में मीडिया एक बहुत सशक्त साधन है किसी भी चीज को promote करने के लिए लेकिन इसका एक disadvantage भी है कि कई बार कुछ लोग इसका फाइदा उठा के जो so called हमारे ही profession में जो लोग युवाओं का इन धार्णाओं की वज़े से उनसे पैसे एटना चाहते हैं और उनको गलत यूज करना चाहते हैं तो उनको कहते हैं तुम्हें तो यह बिमारी हो गई और अब तुम्हें नहीं करना चाहिए और उसको सिन के साथ अटेच करते हैं और उसको करते हैं कि यह चीज एक पाप है और इसे नहीं करना चाहिए बट मेडिकली मैं एक होगा ऐसे प्रॉस्टेट सर्जन और ऐसे यूरोलजिस्ट और सेक्स ओलजिस्ट कौलिफाइट सेक्स ओलजिस्ट की स्मास्टर विश्ण से कोई दिक्कत नहीं होती है ऐसा माना जाता है कि म को उनके भी हार्मोन एक्टिव होते हैं और भेते हो को उतेजित करते हैं और मास्टरबेट करते हैं एक शोध में ये भी कहा गया है कि मनुष्य अपना जो वीर्य निकालता है साल में यदी तीन सो बार से ज़्यादा निकालता है तो वो स्वस्त रहता है और उसको भविशे में प्रॉस्टेट कैंसर वगरा नहीं होते हैं तो य और इससे addiction वाली बात आती है, यह addiction नहीं है, यह स्वभाविक प्रिक्रिया है, तो इसके लिए परेशान होने की जरुवत नहीं है, तो masturbation मैं यह कहूँगा, एक स्वस्थ प्रिक्रिया है, सब लोग करते हैं, लेकिन इसके साथ अपने पाप और इसके साथ अपना depression और गलत चीजों को हम जो मानसिक रूप से हम जोड लेते हैं, वो गलत है, तो एक बार मैं यही संदेश देना चाहूँगा, कि masturbation गलत नहीं है, और इसके साथ हम अपना कोई गलत भाव या जो हमारे समाज में misconception हैं, उसको हम ध्यान ना दें, और masturbation करना healthy है, और इससे हम अपना एक तरीके से हम अपने को मानसिक बिमारियों से बचाते भी हैं, मैं समझता हूँ कि यह आज का हमारा वीडियो आपके लिए जानकारी पूरवक रहा होगा, और आपको यह अच्छा लगा, तो आप मैं चाहूँगा कि हमारे यूट्यूब के मायूपचार चैनल को आप सब्सक अच्छना चाहते हैं, तो आप अपने कमेंट बॉक्स में हमें लिख कर भेजें, हम उसका जवाब देए, धन्यवाद।